हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आपको चना फ्राई बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। ये video को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। देखिए मैंने पानी डाल दिया हूँ, इसको अच्छा तरीका से दो से तीन पानी इसको धुलाई कीजिए इस तरीके से। अभी यहाँ पे पानी डाल के इसको भिगा के लगानी है गर्म पानी में, तो इसको आधा घंटा तक, आधा से दो घंटा तक इसको भिगा लीजिए गर्म पानी में, क्योंकि जल्दी भीगेगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने ये पानी को निकल के दूसरा पानी इसमें नया पानी ऐड कर दिया हूँ। इसमें यहाँ पे जाएगा एक छोटा सा दो स्पून नमक का ऐड कीजिए। यहाँ पे इस तरीके से नमक को यूज़ करनी है, बाकी सारा मसाला कुछ भी नहीं डालनी है। होली चना फ्राई के लिए मैंने बनाया हूँ। देखिए मैंने ढक्कन लगा दिया हूँ। ढक्कन लगा के लो फ्लेम में आधा घंटा पका दीजिए। ये बहुत सारा अच्छा तरीके से पकेगी, फ्राई खाने में मज़ा आएगी। तो देखिए इस तरीके से अपन चना भी पक चुका है। देखिए अभी मैंने यहाँ पे एक लहसुन ले लिया हूँ, लहसुन कूट के लेनी है इस तरीके से। यहाँ पे जीरा डाल दिया मैंने एक स्पून आधा। इसको पहले अच्छा से भूज लीजिए, क्योंकि गार्लिक भूजने में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आती है। तो देखिए इस तरीके से मैंने ग्रीन चिल्ली भी ऐड कर दिया हूँ। जो भी मैंने फाड़ के लगाया था ग्रीन चिल्ली, उसको भी ऐड करनी है। इस तरीके से इसको भूज लीजिए। उसके बाद अपन करिया पत्त ऐड करनी है। देखिए करिया पत्त का काफ़ी सारा फ्लेवर आएगी फ्राई आइटम में। अभी यहाँ पे ड्राई चिल्ली ऐड कर देते हैं। देखिए ग्रीन चिल्ली भी मैंने ऐड कर दिया हूँ, ड्राई चिल्ली भी यहाँ पे ऐड कर दिया हूँ। काफ़ी सारा स्पाइसी भी लाएगी, टेस्टी भी लाएगी। यहाँ पे थोड़ा रोशनी के लिए हल्दी ऐड करनी है। देखिए हल्दी को भी इसमें ही पका लेनी है, क्योंकि कच्चा टेस्ट चले जाएगा। तो देखिए अभी मैंने यहाँ पे चना ऐड कर दिया हूँ। ये मैंने जाली में लगाया था। इसको अच्छा तरीके से मिला लीजिए, सब पूरी तरीके से मसाला इसी में मिलनी चाहिए। तो देखिए इस तरीके से चने को मिला लेनी है। अभी अपन इसमें ऐड करेंगे छोटा आधा स्पून नमक ऐड करनी है, क्योंकि मैंने पहले चना में भी बॉयल में ऐड किया था। इस तरीके से अपन चना को फ्राई कर लेते हैं। देखिए इतना बढ़िया तरीके से हमारा चना फ्राई भी बन चुकी है। देखिए कितना रोशनी अच्छा टेस्टी रहेगी। तो देखिए अभी मैंने एक बोल में ऐड कर देता हूँ इसको। अगर आपको ये video अच्छा लगा हुआ हमारा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends, next मिलते हैं नए video के साथ।